हेलो दोस्तों, नमस्कार सभी को। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel D study Guru ji में। अभी की वीडियो में आप सभी के लिए लेटेस्ट अपडेट है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हरियाणा पुलिस मेल और फीमेल कांस्टेबल को लेकर और आपके सी टी एग्जाम को लेकर। तो दोस्तों, आज की न्यूज़पेपर के अंदर क्या कुछ बड़ी खबर आई हुई है जानने के लिए वीडियो में बने रहें और भाई वीडियो को लास्ट तक देखें। तो सभी साथी यहाँ पर देख सकते हैं, हरियाणा सरकार के ग्रुप डी के पदों के लिए सीटी के लिए करना होगा इंतज़ार। यानी कि भाई जो आपका ग्रुप डी का पेपर होगा उसके लिए तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, लेकिन ग्रुप सी का पेपर कब होगा ये देखिए यहाँ पर। फिलहाल ग्रुप सी के लिए नवंबर में होगा सीटी, आयोजन की तैयारी जारी। चंडीगढ़ 12 अगस्त, हरियाणा सरकार के ग्रुप डी के पदों के लिए अभी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट नहीं होगा, इसके लिए उम्मीदवारों को इंतजार करना होगा। ग्रुप सी के पदों के लिए आगामी 5 और 6 नवंबर को सीटी होगा। National testing agency NTA CT का आयोजन करवाएगा। प्रदेश सरकार ने ग्रुप सी और डी के पदों की भर्ती के लिए सीटी जरूरी कर रखा है। ग्रुप सी के लगभग आपके बत्तीस हज़ार पदों पर भर्ती करने के लिए हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के पास आग्रह पहुँच चुका है। इनमें लगभग छियासठ सौ पद पुरुष और महिला सिपाही की है। यानी कि भाई आपकी हरियाणा पुलिस की भर्ती भी आएगी और आपके छियासठ सौ पद रहेंगे पुरुष और महिला के। तो जिन साथियों का इस बार सिलेक्शन नहीं हुआ था, आपके पास में सुनहरा मौका है, आपके पास में टाइम है भाई दो महीने का, आप तैयारी कर सकते हैं। दैनिक सवेरा को जानकारी मिली है कि फ़िलहाल ग्रुप सी के पदों के लिए सीटी आयोजित करने के पीछे दो तीन कारण हैं। पहला कारण है कि ग्रुप सी के ज़्यादा पद है और ये पद प्रशासन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। दूसरा कारण है कि लगभग दस पॉइंट सतानवे लाख उम्मीदवारों ने ग्रुप सी और डी यानी दोनों पदों के लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन करवा रखा है और इसमें आपका जो है अभी इसलिए ग्रुप डी के पहले ग्रुप सी के पदों पर भर्ती जरूरी है। यानी कि भाई आपके ग्रुप डी से पहले आपके ग्रुप सी की भर्ती है वो करवाई जाएगी, ताकि जो ग्रुप सी पदों पर चयनित हो जाएगा वह ग्रुप डी के पद के लिए ग्रुप सी का पद नहीं छोड़ेगा। अगर ग्रुप डी के पद का पहले का भर लिया जाता है और किसी का चयन ग्रुप सी के लिए हो जाए तो वह ग्रुप डी के पद को छोड़ देगा, इससे ग्रुप डी का पद रिक्त हो जाएगा। इसलिए पहले ग्रुप सी के पदों के लिए सीईटी का आयोजन करवाया जा रहा है। तीसरा कारण है कि सीईटी का आयोजन हरियाणा में पहली बार आयोजित करवाया जा रहा है, इसीलिए अकेले ग्रुप सी के लिए यह आयोजित किया जा रहा है। इसमें अनुभव की अनुभव भी प्राप्त होगा और कोई अगर इसमें कमी रही तो उसे सुधारा भी जाएगा। यानी कि भाई आपका जो पेपर होगा वो ग्रुप डी का बाद में होगा भाई, उसके लिए टाइम लगेगा। जो ग्रुप सी का पेपर होगा वो पहले लिया जाएगा और ये पेपर भाई आपका पाँच और छः नवंबर को इसकी जो अभी जो डेट है, तारीख है, वो रखी गई है पाँच और छः नवंबर को सीटी के लिए, जिसमें आपके बत्तीस हज़ार पद रहेंगे ग्रुप सी के लिए और इसमें आपके छियासठ सौ जो अभी मेल कांस्टेबल और फीमेल कांस्टेबल के रहेंगे। तो अभी तक जिन साथियों का नहीं हुआ है तो वो साथी भाई तैयारी कर लेना और अपने सीटी की भाई तैयारी कर लेना। तो ये एक भाई बड़ी अपडेट थी आज के न्यूज़पेपर के अंदर। उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you. आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।